खाद्य पदार्थ को खरीते समय हमेशा date of manufacture, best before या date of expiry अवश्य जाच ले date of manufacture खाद्य पदार्थ को बनाने और pack करने की तारीख बताता है इसके बाद best before का समय भी जाच ले best before date आपको इस बात की जानकारी देता है कि इस खाद्य पदार्थ की कितने समय के लिए गुणवक्ता बनी रहेगी उदाहरण के लिए यदि date of manufacture 10 अपरेल 2020 है और best before समय तीन महीने का है तो इस खाद्य पदार्थ को date of manufacture से तीन महीने के अंदर इस्तिमाल कर लेना चाहिए यानि 10 जुलाई 2020 से पहले इस तारीख के बाद इस खाद्य पदार्थ की गुणवक्ता कम हो जाएगी यानि ये अपना स्वाद, ताजगी, रंग और खुश्बुक हो सकता है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये खाना खाने लाइक ही नहीं है expiry date ये बताने के लिए है कि इस तारीख के बाद ये खाद्य पदार्थ खाने के लिए असुरक्षित हो सकता है उदाहरण के लिए अगर expiry date 30 जून 2020 है और वो बीच चुकी है तो इस तारीख के बाद ये खाद्य पदार्थ इस्तिमाल करने लाइक नहीं है और आपके स्वास्त के लिए हानिकारक हो सकता है हमेशा याद रखिए जिन पदार्थों की expiry date निकल चुकी है उन्हें कभी भी इस्तिमाल ना करें Food Safety and Standards Authority of India द्वारा जनहित मिजारी